नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर। शिक्षक के द्वारा छात्रों की पिटाई के मामले में चैनपुर प्रखंड विकास पदाधिकारी डॉक्टर शिशिर कुमार सिंह ने उपायुक्त गुमला को पत्र प्रेरित कर मामले से अवगत कराते हुए बताया कि शिक्षक विकास कुजूर के द्वारा Sant Michael English medium school Chainpur की कक्षा छठवीं में पढ़ने वाले 14 वर्ष से कम उम्र के 13 छात्रों को क्लास का दरवाजा बंद कर अमानवीयता का परिचय देते हुए शिक्षक पद को कलंकित करते हुए मारपीट की गई है। जांच के क्रम में पाया गया है कि सभी तेरह छात्र शिक्षक की पिटाई से बुरी तरह चोटिल हुए। मारपीट के कारण अधिक गंभीर निशान मौजूद है। इस शिक्षक पर यथोचित विधि सम्मत कानूनी कार्रवाई अपेक्षित है। इधर चैनपुर थाना प्रभारी आशुतोष कुमार सिंह ने कहा कि आरोपी शिक्षक की गिरफ्तारी कर ली गई है और शिक्षा अधिकार अधिनियम कानून के तहत विभिन्न धाराओं और क्रूरता अधिनियम की धाराओं के तहत प्राथमिकी दर्ज कर आरोपी शिक्षक को जेल भेज दिया गया। We Time News के लिए चैनपुर से कुलदीप कुमार की रिपोर्ट।